studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज के डेट में भारत के अंदर ज्यादातर यूजर्स के पास पेटीएम देखने को मिलता है। जैसे कि नॉर्मली अगर आप कहीं पर पानी लेने जाते हो किसी शॉप पर, आप क्या कहते हैं? आप कहते हैं बिस्लरी दे देना। मतलब एक तरह से जो पानी का बॉटल होता है, पैकेज ड्रिंकिंग वाटर, उसका नाम एक तरह से बिस्लरी हो गया। उसी प्रकार से जब भी आप अपने फ्रेंड्स में कहीं पैसा वगैरह ट्रांसफर करते हैं एक वॉलेट से दूसरे वॉलेट या फिर कॉन्ट्रीब्यूशन करते हैं, तो हम क्या कहते हैं कि यार पेटीएम कर देना, मैं पेटीएम कर दूंगा। तो एक तरह से वॉलेट का दूसरा नाम ही यहाँ पर पेटीएम हो गया था और ज्यादातर लोग पेटीएम शब्द का ही इस्तेमाल करते थे। लेकिन मैं आपको बता दूं, कल RBI ने एक बहुत बड़ा कदम लिया है। ये आप देख सकते हो, RBI orders halt on Paytm payments banks transactions. तो इसका असर क्या होगा? क्या ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ फरवरी के बाद पेटीएम वर्क करना बंद कर जाएगा? नियम क्या कहते हैं, RBI ने क्या कहा, इसका असर क्या होने वाला है, काफी कुछ जानने को मिलेगा आपको इस वीडियो में। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, आप में से जो भी लोग यूपीएससी की तैयारी करते हैं, हमारा फाउंडेशन बैच है studyiq पर, मतलब एक ऐसा बैच जिसके अंदर प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ की तैयारी कराई जाती है। इसको अवेल करने के लिए आपको हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए। और अगर आप इस साल प्रीलिम्स का एग्जाम दे रहे हैं तो प्रीलिम्स क्रैक करने के लिए एस आई पी प्लस ले सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं, मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए, एक बहुत बड़ा ब्लो बताया जा रहा है paytm Payments Bank के लिए। देखो, एक चीज याद रखना, paytm payment bank जब मैं कहता हूं ना, तो आज के डेट में जब भी आप पेटीएम का ऐप खोलते हो तो उसमें ज्यादातर जितनी सर्विसेज होती हैं वो एक्चुअली ये सब कुछ paytm Payment Bank के अंदर ही आता है। और इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, जब हम बैंक की बात करते हैं तो पहले 2017 के पहले पेटीएम के ऐप में जनरली क्या होता था, आप रिचार्ज वगैरह थोड़ा बहुत कर लेते थे, वॉलेट वगैरह का इस्तेमाल कर लेते थे। लेकिन यहां पर RBI ने 2017 में पेटीएम को पेमेंट बैंक का लाइसेंस दे दिया था, कई सारे और भी फिनटेक को दिया था, लेकिन 2017 में फाइनली ये जो Paytm Payments Bank है वो स्टैब्लिश हुआ था और इसके मदद से आप सेविंग्स अकाउंट वगैरह भी खोल सकते हो पेटीएम में जाकर। ये सारी सर्विसेज मिलने लगी थी, मतलब जो स्कोप है वो काफी ज्यादा ब्रॉड हो गया था। लेकिन कल RBI ने यह निर्णय लिया है कि इसके ज्यादातर जो सर्विसेज हैं, जो कोर सर्विसेज हैं, चाहे वॉलेट हो गया या फिर फास्टैग हो गया, बहुत सारे गाड़ियों में आज के डेट में आप देखोगे तो जो फास्टैग लगा होता है वो पेटीएम का ही होता है, तो वो सारी चीजें एक तरह से बंद हो जाएंगी। जी हां, जो RBI का ऑर्डर आया है, ये आप देख सकते हो, कल ही RBI ने यहां पर ट्वीट किया और बताया, action against Paytm Payments Bank Limited under section 35 A of the banking regulation act 1949। तो आप सबको पता ही होगा 1949 का जो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट है, इसके तहत RBI जब चाहे यहां पर एक्शन ले सकती है अगर उस बैंक ने या फिर किसी भी इंस्टीट्यूशन ने अगर सही से RBI का जो निर्देश है उसका पालना नहीं किया है। तो वो मैं आपको आगे बताऊंगा कि इसके रीजंस क्या हो सकते हैं। लेकिन ओवरऑल आप ये समझिए कि देश में जो कस्टमर बेस है पेटीएम का, इसकी वजह से बहुत सारे लोगों पर इसका असर हो सकता है। अब कितना बड़ा कस्टमर बेस है मैं आपको बताता हूं। अगर आप इनके वेबसाइट पर जाओगे तो वहां पर बोला गया है they have 100 million know your customer verified जो है आपको देखने, केवाईसी जो वेरीफाइड कस्टमर्स होते हैं 100 मिलियन से ज्यादा देखने को मिलता है। अगर हम फास्टैग की बात करें जो गाड़ियों में लगा होता है, टोल वगैरह पर जो पैसे कटते हैं, 8 मिलियन से ज्यादा फास्टैग यूनिट्स अभी तक पेटीएम ने इशू कर रखा है। और इनफैक्ट इनके जो फाउंडर आप सबको पता होगा विजय शेखर शर्मा, ये एक्चुअली पार्ट टाइम चेयरमैन भी हैं Paytm Payment Bank के। और Paytm Payment Bank ने किसी भी प्रकार का अभी तक इसको लेकर कमेंट नहीं किया। जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो RBI का जो निर्देश आया है इसके ऊपर, इसको लेकर अभी तक पेटीएम ने कुछ बोला नहीं है ऑफिशियली। अब देखना होगा वो क्या बोलता है। लेकिन यहां पर सबसे पहला क्वेश्चन यहां पर यह आएगा कि RBI ने एग्जैक्टली किया क्या है। मैं आपको बता दूं, यहां पर जो सेंट्रल बैंक है उन्होंने Paytm Payment Bank की ज्यादातर जो ऑफरिंग होती है, जो मैंने आपको बताया, इसके अंदर वॉलेट हो गया, फास्टैग हो गया, प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट हो गए, नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड, जी हाँ ये भी इशू हो चुका है। ये जो कार्ड होता है ये एक तरह से आप इससे पैसे भी विड्रॉ कर सकते हो, अगर कहीं आपको मेट्रो में जाना है उससे वो भी जा सकते हो, एक सिंगल कार्ड से आप काफी कुछ कर सकते हो। तो ये नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड, ये सारी चीजों के ऊपर एक तरह से रोक लगने वाली है, ये जो RBI का फैसला है। और ये कब से होगा? ये एक्चुअली ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ फरवरी से होने वाला है। देखो इसमें कई सारी चीजें जो आपको पता होना चाहिए, लेकिन उसके पहले एक और चीज मैं आपको बता दूं, यहां पर जो पेरेंट कंपनी है, जो मेन कंपनी है पेटीएम की, वो है 197 कम्युनिकेशन, ठीक है, ये मेन कंपनी है। और इसकी एक तरह से सब्सिडरी आप कह सकते हो वो है आपका पेटीएम पेमेंट सर्विसेज। तो यहां पर RBI ने अपने निर्देश में यह भी कहा है कि दोनों के बीच में जो भी ट्रांजैक्शंस होना है वो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ फरवरी तक हो जाना चाहिए। मतलब अगर यहां पर कोई मान लो ट्रांजैक्शन पेंडिंग भी हो जाता है तो अल्टीमेटली फिफ्टींथ मार्च तक इनके पास लास्ट डेट है जब दोनों के बीच में ट्रांजैक्शंस हो, उसके बाद कोई भी ट्रांजैक्शंस इसके पेरेंट कंपनी और पेटीएम पेमेंट सर्विसेज के बीच में नहीं हो सकता। लेकिन रियल क्वेश्चन यहां पर यह है कि आखिरकार इसका यूजर्स के ऊपर क्या इंपैक्ट आएगा। एक एक जो छोटे छोटे डाउट है वो मैं आपके क्लियर कर दूंगा। यहां पर देखो, यहां पर यह बोला गया है कि Paytm Payment Bank ये किसी भी नए यूजर्स को ट्वेंटी नाइन्थ फरवरी के बाद से नहीं ले सकता। मतलब यूजुअली क्या होता है कि अगर मान लो आप पेटीएम के कस्टमर नहीं हो तो आप ऐप को डाउनलोड करते हैं, वहां पर रजिस्टर करते हैं और एक तरह से आप कस्टमर बन जाते हैं, राइट, पेटीएम के। तो वहां पर जाते हैं और ट्रांजैक्शन स्टार्ट कर देते हैं। तो यहां पर अब आप नए कस्टमर नहीं बन सकते पेटीएम के, यहां पर ऐसा बोला गया है RBI के द्वारा। और ये इफेक्टिव कब से, ध्यान रखिएगा, ये ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ फरवरी से इफेक्टिव है। तो ऑब्वियस सी बात है, यहां पर कोई भी पेटीएम में क्यों नया कस्टमर अब बनना चाहेगा, क्योंकि ये ऐसा निर्णय RBI ने ले लिया। और मान लो ऑलरेडी अगर आपका अकाउंट है तो आपने देखा होगा जनरली क्या होता है कि लोग अपने वॉलेट में, जो पेटीएम वॉलेट वगैरह है या फिर सेविंग्स अकाउंट है, मान लो Paytm Payment Bank का, तो उसमें अगर आप अपना पैसा वगैरह ट्रांसफर कर रहे हो तो वो सारे पैसे वगैरह ट्रांसफर आप 29 फरवरी के बाद से नहीं कर पाओगे। आप समझ रहे हो क्या हो रहा है यहाँ पर? मतलब एक तरह से पेटीएम को ये बोल दिया गया है कि आप जो भी सर्विसेज दे रहे थे उसके ऊपर बैन लग रहा है। मतलब ब्लैंकेट बैन यहाँ पर नहीं लगाया RBI ने, ये नहीं बोला है, लेकिन जो कंडीशंस अब रख दिए हैं ये साफ दिखता है कि यहाँ पर पेटीएम के लिए बड़ा मुश्किल होने वाला है काम करना, क्योंकि जो ऑलरेडी नए कस्टमर्स हैं अगर वो किसी भी प्रकार के ट्रांजैक्शंस नहीं कर पाएंगे तो पेटीएम यूज करने का कोई फायदा नहीं हुआ। हाँ, एक चीज ध्यान रखिएगा यहां पर यह है कि अगर मान लो आपका कोई भी पैसा है, चाहे वॉलेट हो गया, Paytm Payment Bank के सेविंग्स अकाउंट में कोई भी पैसा है ऑलरेडी है, मान लो 2000, 5000, 10000, जितना भी रुपया है आपका, ठीक है, वो आप खर्च कर सकते हो जब तक आपका वो रुपया है और जब तक आप खर्च करना चाहो वो कर सकते हो, ऐसा RBI ने बोला है, उसमें कोई कंडीशंस नहीं है, ठीक है। और साथ ही साथ यहां पर अगेन आप देख पाओगे सेंट्रल बैंक ने यह कहा है कि neither debit nor credit transactions, मतलब 29 फरवरी के बाद से किसी भी प्रकार का डेबिट जो, जो क्रेडिट वगैरह ट्रांजैक्शंस है वो नहीं हो पाएगा। हाँ, ये है कि मान लो कैशबैक वगैरह अक्सर आता है, आपने देखा होगा पेटीएम से, आजकल तो वो भी नहीं आता, लेकिन ये जो कैशबैक वगैरह है वो मिलना है तो वो क्रेडिट हो जाएगा, उसमें प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन बाकी के जितने सर्विसेज हैं उसके ऊपर पूरी तरह से यहां पर रेस्ट्रिक्शंस लगने जा रहा है। तो I hope कि ये चीज अब आपको क्लियर हो गई होगी कि अगर आपका वॉलेट वगैरह में पैसे पड़े हैं वो आप कर सकते हो जब तक वो खत्म ना हो जाए, ठीक है, लेकिन आप नए वॉलेट में पैसे ऐड नहीं कर पाओगे। लेकिन हाँ, अब आपको पता होगा पेटीएम जो लोग इस्तेमाल करते हैं उसमें बहुत सारे और भी सर्विसेज दिए जाते हैं पेटीएम के द्वारा, जैसे लोन हो गया, म्यूचुअल फंड हो गया, बिल पेमेंट हो गया, डिजिटल गोल्ड हो गया, क्रेडिट कार्ड हो गया। इसको लेकर RBI ने अपनी नोटिफिकेशन में कुछ भी नहीं कहा है, तो हो सकता है कि शायद ये सारी चीजें कंटिन्यू हों और भी कई सारी सर्विसेज होती हैं, लेकिन जैसा मैं आपको पहले बोल रहा था मेन इनका काम तो ये सारी चीजें हैं, वॉलेट वगैरह और लोग पैसा वगैरह ट्रांसफर करते थे, वो अब यहां पर नहीं हो पाएगा। अब क्वेश्चन यहां पर यह है कि RBI ने यह एक्शन क्यों लिया है। देखो, वैसे अगर आप देखोगे तो 2018 से ही RBI के स्क्रूटनी में आ गया था Paytm Payment Bank, क्योंकि बार-बार RBI कहती थी पेटीएम को कि देखो आप इन सारे रेगुलेशंस को फॉलो करो, लेकिन शायद वो रेगुलेशंस को फॉलो नहीं करता था, चाहे केवाईसी कंप्लायंस हो गया या फिर IT related issues हो गए। वैसे मैं आपको बता दूं कि अभी RBI ने कोई क्लियर कट ये नहीं कहा है कि उसने एक्शन क्यों लिया है, RBI ने यहां पर अभी बताया नहीं है उतना कुछ, आ, लेकिन यहां पर अगर हम एक्सपेक्ट करें कि क्या-क्या चीजें हुई होंगी तो ये बताया जा रहा है कि एक तो यहां पर जो इनकी पेरेंट कंपनी है ना 197 कम्युनिकेशन, इसके अंदर जो स्टेक होल्डर्स हैं उसमें कुछ चाइनीज स्टेक होल्डर्स हैं, तो उससे काफी ज्यादा नाराज है।
RBI. RBI यहां पर चाहता था कि हमें पता चले कि पेटीएम के शेयर होल्डर्स कौन हैं एग्जैक्टली, ये 197 के स्टेक होल्डर्स कौन हैं, किसका शेयर है। और यहां पर खबरें ये आई हैं कि यहां पर इनडायरेक्ट शेयर्स कई सारे चाइना बेस्ड एंटिटीज का है, तो इसीलिए RBI कहीं ना कहीं खुश नहीं था। और इसके साथ साथ एक और यहां पर शिकायत आ रही थी कि जो कस्टमर्स हैं पेटीएम के, उन सभी के एक तरह से जो इंफॉर्मेशन है वो चाइनीज एंटिटी के पास जा रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें नहीं होनी चाहिए। वैसे पहले अगर आप देखोगे तो पेटीएम की तरफ से बयान दिया गया था कि देखिए हम ऐसा कुछ भी नहीं करते, जो भी डेटा वगैरह है वो भारत में रहता है, सुरक्षित रहता है, हम कहीं पर भी पास नहीं करते। लेकिन ये सारे इल्जाम अक्सर पेटीएम के ऊपर लगे हैं एंड क्योंकि ये सारी चीजें कंसर्न शायद सॉल्व नहीं कर पाया होगा RBI के, और इसी के लिए कहीं ना कहीं बताया जा रहा है कि RBI ने ये एक्शन, बड़ा एक्शन पेटीएम के ऊपर ले लिया है। ऑल्दो इसके साथ साथ मैं आपको एक और चीज बता दूं कि जो चाइनीज स्टेक होल्डर्स थे पेटीएम के अंदर 197 कम्युनिकेशन के अंदर, उनकी एक्चुअली संख्या और जो शेयर होल्डिंग है वो घटी है। जैसे कि अलीबाबा का यहाँ पर एक एफिलिएट है दैट इज एंड फिन, उनका करीब 9.89% आज के डेट में आपको देखने को मिलेगा, इतना स्टेक है। पहले और ज़्यादा स्टेक हुआ करता था, लेकिन इन्होंने अपना जो स्टेक है वो लगातार गिराते गए हैं, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, आपको पता ही है भारत और चाइना के रिलेशंस अच्छे नहीं हैं, और इसीलिए यहाँ पर जो भारत के रेगुलेटर्स हैं जितने भी, चाहे सेबी है, RBI है, वो लगातार देखती रहती है कि कौन से कंपनी में चाइनीज इन्वेस्टमेंट आया है। तो एक तरह से भारत इस समय अवॉइड कर रहा है कि कोई भी जो चाइनीज इन्वेस्टमेंट है वो हम भारत में अलाउ नहीं करना चाहते। मतलब ऐसा नहीं है कि हमने बैन कर दिया है, ऑफिशियली बोला गया है, लेकिन जो भी कुछ हो रहा है उससे ये साफ पता चलता है। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको यह भी बता दूं कि पहले भी पेटीएम के ऊपर कई बार एक्शन हुआ है। जस्ट पिछले साल की बात है, अक्टूबर के महीने में RBI ने करीब 5.39 करोड़ का फाइन लगाया था और इसका कई कारण था। यहां पर यह बोला गया कि Paytm bank failed to identify beneficial owner, मतलब आखिरकार इसके ओनर्स कौन है वो नहीं पता लगा। फिर इसके साथ साथ यहां पर जो रेगुलेटरी सीलिंग है of end of the day balance in certain customer advance account, वो यहां पर ब्रीच हो गया था। मतलब एक पर्टिकुलर लिमिट होता है ना कि एक पर्टिकुलर कस्टमर, ये फुल फ्लेज्ड बैंक नहीं है, आप ध्यान रखिएगा, भले इसका नाम बैंक है लेकिन ये फुल फ्लेज्ड बैंक नहीं है, जैसे एक्सिस बैंक, एसबीआई, उस तरह नहीं है। तो यहाँ पर कई सारे कंडीशंस होते हैं कि एक कस्टमर के अकाउंट में इतने से ज़्यादा पैसा नहीं होना चाहिए, लेकिन कई बार ये सारी चीज़ें ब्रीच हुई हैं। और इसके अलावा एक और इंसिडेंट सामने आया था, साइबर सिक्योरिटी का इंसिडेंट सामने आया, लेकिन वो पेटीएम ने काफ़ी डिले से बताया था। तो ये इन सारी चीज़ों को देखते हुए RBI ने 5.39 करोड़ का फाइन लगाया था। इसके पहले भी आप देखिए मार्च 2022 में उस समय भी RBI ने डायरेक्ट किया था पेटीएम को कि आप नए कस्टमर्स को नहीं ले सकते इमीडिएट इफेक्ट पर, वो उस समय RBI ने कहा था। फिर उसके बाद वापस से अलाउ हो गया। लेकिन ये जितनी भी प्रॉब्लम्स चल रही थी ओवरऑल, इन सबको देखते हुए फाइनली अब यहां पर RBI ने एक बहुत बड़ा एक्शन ले लिया। अब देखना होगा कि क्या RBI यहां पर कुछ रिलैक्सेशन देता है कि नहीं, क्योंकि जैसा मैंने आपको दिखाया था कि पूरे देश भर में बहुत सारे लोग पेटीएम का इस्तेमाल करते हैं और कई जगह आपने देखा होगा ठेले से लेकर कई जगह पेटीएम के क्यूआर कोड वगैरह हैं, क्या वो भी इंपैक्ट होंगे? और कई सारे क्लैरिफिकेशन भी आना बाकी हैं। ठीक है, अभी के लिए जितनी चीजें थी वो मैंने आपको बता दिया।
और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो कि कौन सी कमेटी का गठन किया गया था फॉर फाइनेंशियल इंक्लूजन? कौन सी कमेटी है that is related to financial inclusion? इनमें से इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। एंड आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।